दोस्तों एसएससी की तरफ से बहुत ही शानदार वैकेंसीज निकाली गई है 2024 में, जो कि एमटीएस और हवलदार की पोस्ट रहने वाली है। दोस्तों आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, इसमें एज क्या रहेगी, क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, फ़ोटो और सिग्नेचर कैसे अपलोड करना है और इसका जो पोस्ट का प्रेफरेंस है वो कैसे देना है, तो मैं स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल्स के साथ में आपको फॉर्म भर के दिखाता हूँ कि कैसे आपको अपना फॉर्म भरना है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले तो एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ये ऑफिशियल साइट पर आना है, S S C dot G O V dot in की। तो दोस्तों आपको इसकी डायरेक्ट लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट ही लिंक के द्वारा इस पोर्टल पर आ जाएंगे। तो दोस्तों यहां पर आपको फॉर्म भरने से पहले इसकी जो डिटेल्स है वो मैं बताता हूं, फिर फॉर्म फिल करके दिखाता हूं। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं एसएससी की तरफ से ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी है। यहाँ पर जो multitasking non technical staff and havaldar CBIC and CBN examination 2024 की जो पोस्ट है, यहाँ पर दोस्तों आपका जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है यहाँ पर इकतीस सात दो हज़ार चौबीस। आपने अभी तक इसका फॉर्म नहीं भरा है तो आपको कैसे भरना है मैं बताऊंगा, तो वीडियो पर बने रहिएगा। यहाँ पर इसकी जो लास्ट डेट है पेमेंट फीस रिसिप्ट की यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर सेलेक्ट, यहाँ पर दोस्तों schedule of computer based examination October नवंबर में इसका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर बात करते हैं वैकेंसीज़ की। तो यहाँ पर दोस्तों एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो वैकेंसीज है चार हज़ार आठ सौ सत्तासी रहेगी और हवलदार in CBIC and CBN इसकी चौंतीस सौ उनचालीस पोस्ट रहने वाली है। तो नेशनलिटी सिटीजनशिप, तो यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए आपको सिटीजन ऑफ इंडिया और यहाँ पर ये होना चाहिए। यहाँ पर इसकी जो एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर आपकी जो एज एक आठ दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको 18 से 25 साल के अंदर में होना चाहिए एमटीएस पोस्ट के लिए, जिसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर दो आठ निन्यानवे से एक आठ दो हज़ार छः के बीच में है, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर 18 से 27 साल यहाँ पर जो पोस्ट है, यहाँ पर दोस्तों आपको हवलदार इसकी पोस्ट के लिए है। यहाँ पर havaldar C B I C and C B N M T S, तो यहाँ पर ये इसके बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। यहाँ पर किस कैटेगरी को कितनी छूट मिलेगी वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों एस एन टी एल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको the candidate must have passed matriculation examination, तो यहाँ पर एक आठ दो हज़ार चौबीस तक आप दसवीं कक्षा पास होना चाहिए। अगर आप टेंथ क्लास पास है तो आप ऑल इंडिया से मेल फीमेल candidate अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों फॉर्म भरने की जो फीस की बात करें तो यहाँ पर फ़ी पेएबल सौ रुपये, यहाँ पर आप ओबीसी और जनरल ईडब्ल्यूएस candidate है तो यहाँ पर आपको सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा मेल candidate के लिए। और यहाँ पर वोमेन candidate और यहाँ पर एससी एसटी और यहाँ पर पीडब्ल्यूबीडी candidate यहाँ पर पेमेंट फ़ी, तो यहाँ पर दोस्तों एक्सेम्प्टेड, तो यहाँ पर आपकी पेमेंट नहीं लग रही है। अगर आप फीमेल candidate है और S C S T P W B D तो आपको ये फॉर्म भरना फ्री है आपके लिए। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर आपको सबसे पहले ये सारा नोटिफिकेशन को चेकआउट कर लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आना है एसएससी की साइट पर। तो सबसे पहले लॉगिन और रजिस्टर्ड इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में अगर आप पहली बार फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पर न्यू यूज़र रजिस्टर्ड नाउ इस पर क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका simply personal detail, password creation और एडिशनल डिटेल और डिक्लेरेशन, आपका चार स्टेप में नॉर्मली ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो मेरे पास में ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है तो मैं आपको लॉगिन करके फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड candidate है तो फॉर्म कैसे भरेंगे तो मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे, ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे, लॉगिन करेंगे। अगर आप ऑलरेडी candidate है रजिस्टर्ड इसमें तो यहाँ पर आपके पास में पासवर्ड नहीं है तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप अपना पासवर्ड भी फॉरगेट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ डिटेल्स देना पड़ेगा, डेट ऑफ बर्थ आपकी, यहाँ पर एग्जामिनेशन बोर्ड नेम सेलेक्ट करेंगे, ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर डालेंगे और गेट वेरिफिकेशन कोड, इसके माध्यम से आप अपना पासवर्ड यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको फॉर्म भर के दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स है यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों आता है आपका एग्जामिनेशन लाइव। तो यहाँ पर लाइव एग्जामिनेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर my application देख सकते हैं, यहाँ पर एप्लीकेशन हिस्ट्री देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एमटीएस, यहाँ पर मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये इंस्ट्रक्शन आएंगे, इनको ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है। उसके बाद में फिल फॉर्म इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों फिर आपकी जो डिटेल्स है, पर्सनल डिटेल्स आपकी रजिस्ट्रेशन पेज से ले ली जाएगी। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट करेंगे, ओके करेंगे तो आपका डेटा सेव होते जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आता है दोस्तों आपकी जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, तो यहाँ से आप दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपकी जो टेंथ क्लास का परसेंटेज है वो यहाँ पर डाल देना है, कितने परसेंटेज है। अगर आपका रिजल्ट सीजीपीए में आता है तो यहाँ पर सीजीपीए डालेंगे। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर दोस्तों अगली स्टेप आती है, आपको यहाँ पर आर अन एक्स सर्विसमैन, तो यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों अगर आप सर्विसमैन में आते हैं तो यहाँ पर यस करेंगे और यहाँ पर अपनी सर्विस की डिटेल्स दे देंगे, नहीं आते हैं तो नो पर टिक करेंगे। उसके बाद में अगर आप एज रिलैक्सेशन चाहते हैं तो यहाँ पर यस करेंगे और यहाँ पर अपनी एज कौन सी है आपका, यहाँ पर कैटेगरी एससी या एसटी वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में नहीं चाहते हैं तो नो पर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों do you want to make your personal information available for accessing job opportunities, तो यहाँ पर इन डिपार्टमेंट को आप अपनी पर्सनल डिटेल्स देना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो नो पर टिक कर सकते हैं। ये अपने अकॉर्डिंग यस नो करेंगे। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, ओके करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर अगली स्टेप आती है आपका प्रेफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर्स। तो यहाँ पर आपको जो भी एग्जामिनेशन सिटी चाहिए पहले वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में सेकंड सिटी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर थर्ड, तीनों अलग अलग चॉइस कर लेना है एग्जामिनेशन के लिए। उसके बाद में यहाँ पर medium of computer based examination CBE, आप कौन से मीडियम में कंप्यूटर पर एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो यहाँ पर अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे दोनों बार। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों इन कैटेगरी में अगर आप आते हैं तो यस नो कर देंगे, अदरवाइज़ इसे ये ब्लैंक हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों फिज़िकल लिमिटेशन ये कैटेगरी में अगर आप आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर आपकी जो पोस्ट है कैसे सेलेक्ट करना है स्टेट वाइज दी हुई है। तो यहाँ पर सारी जो वैकेंसीज है एमटीएस की और हवलदार की वो यहाँ पर आपको सारे ऑल इंडिया ओवर में देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपनी पोस्ट को कैसे सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर आपको ध्यानपूर्वक समझना है। मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको अपनी पोस्ट को सेलेक्ट करना है। जैसे आपको दोस्तों दिल्ली में हवलदार की पोस्ट चाहिए सबसे पहले, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हवलदार दिल्ली, यहाँ पर 18 नंबर लिखा है, तो यहाँ पर इस बॉक्स में यहाँ पर 18 डाल देंगे इस तरीके से। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों अगर आपको राजस्थान में एमटीएस की पोस्ट चाहिए तो यहाँ पर एमटीएस राजस्थान लिखा है, यहाँ पर 21 नंबर दिया हुआ है, ये 21 नंबर को यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको मान लीजिए हवलदार भोपाल की चाहिए तो यहाँ पर 43 नंबर है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों मध्य प्रदेश में एमटीएस की पोस्ट चाहिए तो यहाँ पर 45 नंबर दिया हुआ है। तो इस तरीके से आपको ऑल इंडिया ओवर में आप चाहो तो पूरी जगह का यहाँ पर नंबर डाल सकते हैं। अगर पार्टिकुलर आपको कोई एक जगह का ही भरना है तो यहाँ पर कोई एक अंक डाल देंगे, एक जगह का ही नाम, ये आपको अपने अकॉर्डिंग जितने भी डालना है आप चाहो तो डाल सकते हैं। अगर आपको मान लीजिए इतने ही डालना है फिर नहीं डालना है तो यहाँ पर आपको एक्स ये टाइप करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक से सभी बॉक्स में ये हो, टाइप हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको जो भी पहले चाहिए प्रेफरेंस देना है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा डालें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि सभी जगह का कट ऑफ अलग अलग जाएगा। तो ये इस तरीके से आपको अपनी पोस्ट को डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे।
फिर यहाँ पर दोस्तों आती है आपकी फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना। तो यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है कैसे फ़ोटो अपलोड करना है। तो यहाँ पर find a place with back good light and plain background. तो यहाँ पर आपका फ़ोटो का पीछे का जो बैकग्राउंड है आपका वाइट कलर का रखना है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, कोई भी प्लेन बैकग्राउंड होना चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर आपका जो कैप्चर लाइव फ़ोटो खींचना है तो यहाँ पर आपका जो फ़ोटोग्राफ है यहाँ पर दोस्तों आपको कैमरे के सामने देखना है बिल्कुल, और दोनों कान और कंधे स्पष्ट दिखाई दे, सामने एकदम सीधे रिलैक्स स्थिति में होकर कैमरे में देखना है। तो यहाँ पर कैप्चर लाइव फ़ोटो इस पर क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको जैसे ही सामने देखना है और क्लियर दिखना चाहिए, और यहाँ पर कैप्चर बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा। उसके बाद में अगर आप यहाँ पर दोस्तों मोबाइल से करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको स्कैन करके क्यूआर कोड को और यहाँ पर इससे स्कैन करेंगे तो आपको प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड होगा एसएससी की तरफ से, तो उसको इंस्टॉल करके उसमें लॉगिन करके और यहाँ पर अपनी फ़ोटोग्राफ आप अपने मोबाइल से भी ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों फिर आपका जो सिग्नेचर 10 के बी से 20 के बी के अंदर में J P E G, J P G format में होना चाहिए। यहाँ पर 6 सेंटीमीटर विड्थ और दो दशमलव यहाँ पर 2 सेंटीमीटर हाइट इसकी होना चाहिए। ये साइज में ही आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है तो अपलोड आसानी से हो जाएगा। उसके बाद में अपलोड सिग्नेचर इस पर क्लिक करके अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों अपना फ़ोटोग्राफ ही अच्छे से अपलोड करेंगे। उसके बाद में आपको सेव एंड नेक्स्ट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपका इस तरीके से यहाँ पर दिखने लगेगा। यहाँ पर फोटो सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने प्रीव्यू फॉर्म ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सारी जो डिटेल्स भरी है वो एक बार अच्छे से चेकआउट कर लेना है, प्रीव्यू चेक कर लेना है। आपने जो डिटेल्स भरी है आपको लगता है कि सारी डिटेल सही है तो उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों डिक्लेरेशन, यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन करना है तो यहाँ पर आपको इस डब्बे पर I agree करेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और यहाँ पर दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन सबमिटेड। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रिंट एप्लीकेशन इस वाले ऑप्शन पर जाकर इसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप SSC MTS havaldar 2024 का ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लें जिससे आगे भी आपको समय-समय पर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।